देखिए आखे जो एक बनावट है वो इस किसम से है वो एक कैमरा कितना काम करती है सबसे आगे तो कॉर्णिया होता है बिल्कुल जो ट्रांस्टरेंट लाउस लैट स्ट्रक्शर होता है आपको नदर आता है उसके पीछे आईरिस होता है ब्राँन कलर, ब्लक कलर, ब्ल्यू कलर जो अलग-लग भीचेश में अलग-दन से कलर होता है उसका और उस आईरिस के बिच में एक उपनिंग होता है पूपिल तो होता क्या है, जो light है, cornea transparent membrane के थ्रू अंदर जाती है, pupil से enter करती है और फिर पीछे हमारी eyes में retina पे पड़ती है तो जो lens के थ्रू जा रही है, pupil के थ्रू जो light जा रही है और retina के बीच में 4-5 ml की jelly होती है ये jelly बिल्कुल thick jelly होती है, young age में लेकिन कुछ लोगों में और, period of time, with age इस righteous jelly को, जो jelly में बहुता है, righteous jelly को कुछ पार्ट धागे बन जाता है, कुछ पानी बन जाता है इस related changes आने कला जाते है लेकिन आपने जैसे पूछा कि young age में भी दिखने लग जाते है तो young age में दिखने का कारण ये होता है जो minus number का चश्मा लगाते है, myopic होते है उनमें ये जो jelly है, उसकी liquefaction, इसको पानी बनना, धागे बनना थोड़ा जल्दी शुरू हो जाता है जब light pass हो रही थी जैली के थुरू, जो part धागे बन गया होता है उसी की shadow रेटना भी पढ़ती है और आपको वो black spots, dot like, cobweb like, या धागे की तना वो structures आखों के आगे move करते हैं नसरा आते है क्योंग जैली आख की movement के साथ हिल रही होती है तो ये कारण होता है, richest floaters बोलते हैं, richest jelly की liquefaction अब इसका अगर हम ये पूछें, क्या side effects हो सकते हैं अगर आपको एक दो धागे दिख रहे हैं, floaters दिख रहे हैं, तो उसमें कोई ड़वाली बात नहीं है लेकिन एकदम से बहुत सारे spots आगे jelly, cobweb आ गया, यसरव ने शावाला black spots आगया और इसके साथ मान लो आखों में light भी चमखने लग जाए, flash आने लग जाए तो यह काफी बड़ी problem की दरफ संकेत देते हैं, कि आख के अंदर कोई retinal hole तो नहीं बन रहा है जो jelly है वो परदे को खीच रही होती है, कि इवर retina में hole भी बना देती है और retina फट जाता है, retinal tear बन जाता है, and it can lead to retinal detachment आख का परदा ही जाना, retina detached हो जाना, जिससे आप उपनी vision भी lose कर सकते हैं तो सबसे जरूरी है, जब भी आपको black spots, floaters का पबाँ चले आपको के आगे तो आपको तुरूंत अपने retina specialist, eye specialist के पास जाना है वो आपको दवाई डालके, पुतली को फैलाकर retina check-up करेंगे यह देखने के लिए, कि आपकी आप में कोई retina hole तो नहीं बना है एक और important चीज होती है, black spots आने का परवन होता है, bleeding आँखों के अंदर आना bleeding usually देखी जाती है, diabetic patients में, या किसी चोट लगने के बाद तो आपको अज़र चोट लगी है, आप diabetic हैं, तो भी आपको अपने retina specialist के बास visit करना है, यह दिखवाने के लिए bleeding तो नहीं हुई है, कोई छेर तो नहीं बना है retina में, ताकि एक भारी दिखकर से आने वाले time में बचे जा सकते हैं, आपकी रोशनी को लंबे time के लिए हम कयान रख सकते हैं